इस तरह की स्ट्रिप लाइट से इस साइन बोर्ड को रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक पहले से इस तरह का स्ट्रिप में एलईडी लाइट लगा हुआ है। देखिए इस तरह का स्ट्रिप आप देखने को आपको मिल रहा होगा और ये तीन चार लेयर अलग अलग स्ट्रिप को यहाँ पर कनेक्ट करके यहाँ पे रखा हुआ है। और ये हमारा जो प्लाई है उस पर हमने पहले से ही इस तरह का स्ट्रिप को लगा दिया है, तीन स्ट्रिप को यहाँ पे लगाया हुआ है। तो ये हमने कटिंग करके अलग से ले लिया था। अब इसे हम साइड कर लेते हैं और उसके बाद इसका अब हम कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो वायर हमने पहले से कनेक्ट किया है, जो कि तीन हमारा एलईडी लाइट जो है स्ट्रिप जो है वो आपस में कनेक्टेड है। और ये इसका ड्राइवर है जहाँ पे हमें एसी सप्लाई देना पड़ेगा और डीसी आउटपुट लेके इसको कनेक्ट कर देना पड़ेगा सप्लाई के साथ। तो यहाँ पे देखिए लाइन है, फिर न्यूट्रल है और बीच वाला टर्मिनल जो है वो अर्थ का है। उसके बाद दो टर्मिनल आपको डीसी वोल्टेज का है, मतलब प्लस और माइनस का साइन है। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास दो ड्राइवर है, तो इसमें से एक ड्राइवर में हम कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं कि ये वर्क करता है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए एक दो वायर हमने लिया है, जो कि एक रेड है और एक ब्लैक है, जो हमारा एसी के साथ में कनेक्ट करेंगे। और यहाँ पे जो एलईडी के साथ में, मतलब जो एलईडी स्ट्रिप है वो हमारा डीसी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट होगा, मतलब प्लस और माइनस। तो यहाँ पे हमने ये एसी वाले टर्मिनल को एसी से कनेक्ट कर दिया है और जो डीसी का जो प्लस माइनस टर्मिनल है जो कि वाइट वाला है उसे हमने यहाँ पे डीसी के साथ में कनेक्शन कर दिया है। अब देखिए इसका कनेक्शन होने के बाद जो एसी वाले सप्लाई को यहाँ पे सॉकेट पे कनेक्ट करते हैं और यहाँ पे इसे हम देखते हैं चेक करके ये वर्क कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे थोड़ा सा वायर लूज होने के कारण ठीक से नहीं चल रहा था। अब देखिए ये बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर ये ग्लो कर रहा है। ये तीनों स्ट्रिप जो लगा हुआ है इसमें सारा एलईडी हमारा यहाँ पे जल रहा है। अब यहाँ पे हम साइन बोर्ड को लगा देते हैं। इस तरीके से हमारा ये साइन बोर्ड रिपेयर हो चुका है।